नमस्कार मैं हूँ मनीश ठापूर और आप देख रहे हैं दव्यूज मीडिया 1993 के मुंबई में आदंग की हमला और दंगे के मामले में दाउद इब्राहिम चर्चा में आया लेकिन बॉली बुड में उस दाउद का आतंक था उस दाउद का पैसा था यहर कोई जानते थे दरसल दाउद ने हिंदू से 1992 में बाबरी बिध्वन्स का बदला लिया था और तब से वो दाउद जो सिर्मौर था बॉली बुड का वो भोगोडा हुआ उसकी तस्वीरें तो कई बार टेली बिजन चैनल पे दिखी लेकिन सभी तस्वीरें शारजा के एक मैच के दौरान का उसकी जवानी का कहते हैं कि क्रिकेट से उसे इस कदर सौक था कि उसकी चाहत हुई कि जावेद मियादाद को अपना संधी बनाए तो जावेद की बेटी से अपने बेटे की शादी करवाई उस दाओद इब्राहिम का खौफ देखिए कि पुरा बॉली बुड कापता था लेकिन भारती क्रिकेट टीम के तब के कप्तान कपिल देव ने उसके साथ क्या किया था ये किस्सा दिलिब बैंक सरकर ने एक कारिक्रम के दोरान सिखाई और जब दिलिब बैंक सरकर से ने यह बात बताई तो पूरा देश चौँक गया दिलिब बैंक सरकर ने कहानी बताई उस कहानी को पूरा खोल करके रख दिया BCCI के तब के पुर्व सचिप जैन्त लेले ने अपनी किताब I Was There Memories of a Cricket Administrative अपनी किताब में जैन्त लेले ने भी वही बात कही जो देले बैंक सरकर ने बताई थी बाद में इंडिया टुडे के कारिकरम में कपिल देव ने इस पर सहमती बताई सोची जो काम कपिल देव कर सकते थे वो कपिल देव जैसे गड्स वाले कभी भी कर सकते हैं दरसल कहानी ये है कि दाओ दिबराहीम शारजाख मैच के दौरान जब अस्ट्रेलिया एशिया कप हो रहा था उसके फाइनल में भारती क्रिकेट टीम पाकिस्तान के साथ खेलने वाली थी मैच की पुर्व संध्या पर दाओ दिबराहीम ठसक के साथ भारती क्रिकेट टीम के ड्रेसिंग रूम में गुज गया उस समय कपिल देव एक प्रेस कानफेंस को संबोधित कर रहे थे और दाओ ड्रेसिंग रूम में भारती क्रिकेटों पर अपनी धौंस जमा रहा था क्योंकि बॉली बुड में उस समय तक उसकी इंटरी हो चुकी हुई थी और बॉली बुड दाओद उड में बदल चुका था तभी इस दाओद उड के दौर के बाद से ही बॉली बुड में खानों की इंटरी शुरू हो गई ये बात 1987 की है और जब 17 अप्रेल 1987 की बाद दिली बैंक सरकर ने जब बताई तो देश ने जाना कि दाओद को कैसे धक्के मार कर कपिल देव ने ड्रेसिंग रूप से भगाया दरसल दाओद इबराहीम बॉली बुड के एक महारती आमिताब बच्चन का करियर बनाने वाले महमूद के साथ इंटरी मारी थी इससे महमूद की भी किसा गोई समझ में आती है कि महमूद को कैसे मसीहा बनाया गया महमूद दाओद को लेकर ड्रेसिंग रूम में पहुँचा लोग महमूद के चेहरे से तो पहचानते थे क्योंकि वॉली बुड में उस समय तक छाया हुआ था महमूद लेकिन लोग दाओद को चेहरे से नहीं पहचान रहे थे दाओद ने हर क्रिकेटर से कहा कि यदि मैच जीत जाते हो तो एक-एक टोईटा कार सभी खिलाडियों को दूगा अब ये बात जीतने की थी या हारने की ये सस्पेंस है लेकिन यदि बैंक सरकर ये बात सही कह रहे हैं कि जीतने के लिए कार देने वाला था तो ऐसा क्या था महमूद क्यों लेकर आया था कपिल देव उसी समय इंटरी करी कपिल देव कोई कताई पसंद नहीं था तिकि ड्रेसिंग रूम में कोई और आए जब कपिल देव इंटरी करे तो उहने महमूद को पहचान लिया महमूद से कहा कि आप क्या कर रहे हैं महमूद को कहा बाहर चले जाए थोड़ा सम्मान दिया लेकिन दाउद अपनी अकड दिखा रहा था तो बैंक सरकर के मताबिक धक्का मारते वे कपिल देव ने दाउद इबराहिम को ड्रेसिंग रूम से बाहर किया और रहा भाग जाओ यहां से दिखाई मत देना दुबारा यदि दाउद के उपर खौफ था तो कपिल देव के साथ ही कुछ कर सकते थे लेकिन इस दाउद का आतंक बॉली बुड पर रहा 87 के बाह से लेकर 92 तक वो बॉली बुड पर च्छाया रहा 93 तक च्छाया रहा मुंबई पर आतंकी हमले के बाद भी च्छाया रहा लेकिन जब दाउद का नाम आया 95-96 के आस पास तो पता चला उसके खौफ से उसके आतंक से बॉली बुड किस कदर आतंकी था क्यों इस बॉली बुड को दाउद उड कहते हैं और कैसे उसके क्रिकेट मेंटरी थी वो जाबेद मियादाद के समधी बनने से समझ में आया पाकिस्तान आज भी ये सुईकार नहीं करता कि दाउद उसके पास है दाउद किस हाल में होगा ये उसकी उम्र का अंदाजा लगा के समझा जा सकता है लेकिन क्रिकेट और वॉली बुड की तबाही में किस कदर उसकी भूमिका थी ये समझ में आता है क्यों असरी के दशक तक क्रिकेट खिलाडियों के चैन में महरास्ट की ही सिर्फ भूमिका होती थी इसके माईने समझ में आता है लेकिन सबसे हम ये कि कपिल देव की वो दर्या दिली दूसरे क्रिकेटरों और खास करके बॉलिबुड में रीड भी ही किसी नायक में कभी क्यों नहीं हुआ इसलिए लगता है कि बॉलिबुड हमारे समाज के लिए नायक बनता रहा लेकिन सही माइने में वो दावत इबराहिम के सामने रीड मोर कर नाचने वाले शैतान ही रह गए ये विशलेशन आपको कैसा लगा इसके कंटेंट इन पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा जैहिंद वंदे मात्रम